नेचर लवर्स, आज जो पौधा आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सैकड़ों बीमारियों का इलाज इससे हो सकता है और बहुत ही काम का पौधा है। इसकी पत्तियों के काढ़े का उपयोग जुकाम, सिर दर्द, खांसी, बांझपन, पुराना बुखार, आमवात विकारों में इसका प्रयोग किया जाता है। जोड़ों के दर्द में प्रयोग किया जाता है। यह पचने में हल्का, नेत्र ज्योति बढ़ाने वाला, केशों को हितकर तथा पेट के कीड़ों को निकालने वाला, पेट के कीड़े इससे ख़त्म हो जाते हैं और शूल, सूजन, वायु, आंव आदि को ठीक करता है तथा बैक पेन, स्लिप डिस्क को ठीक करने के लिए ये एक अचूक औषधि है, जिसके लिए 250 ग्राम पत्ते डेढ़ किलो पानी में उबालें तथा जब वो थोड़ा ठंडा हो जाए उसके साथ 100 ग्राम हलवा बना करके सूजी का 15 दिन तक रोज़ खाएं, जिससे ये समस्या से छुटकारा दिला देता है। इसके common name Chinese chaste tree, five leaf chaste tree, horseshoe vitex, संभालू, निर्गुंडी, निसिंदा, शिवारी, शेफाली, सिंदुआर, नोची आदि नामों से इसको जाना जाता है। जॉइंट पेन में फ्लावर्स तथा लौंग दोनों को 50-50 ग्राम लेकर के पीस करके उसकी मूंग की दाल के बराबर गोलियां बना लें तथा रोज़ 2-3 गोली सुबह शाम दूध से लें तो इससे जो जॉइंट पेन होता है ठीक हो जाता है, लेकिन फ्रिज की कोई चीज़ ना खाएं। और दूसरे यूजेज इसके हैं, used in rheumatism, cough, cold, sore throat, old fever, diarrhoea, dysentery, indigestion, cholera, flatulence, headache. Womens में ये एमसी को सही करता है, ब्रेस्ट डिसीज सही करता है तथा पोस्टमार्टम में काम आता है। इसे काली निर्गुंडी भी कहते हैं, वैसे दूसरी निर्गुंडी भी होती है, तो इसलिए ये बहुत ही काम की चीज़ है। और अगर किसी के कफ है तो इसकी जड़ का पाउडर बना करके उसको पानी से लें कुछ खाने से पहले ही, तो ये कफ को मुंह के रास्ते निकाल देता है। लेकिन जो है जब इसका प्रयोग करें जॉइंट पेन में तो कोई भी चीज़ ठंडी ना खाएं, ठंडे पानी में ना नहाएं। इसका botanical name Vitex negundo family Lamiaceae है और इसे वर्बिनेसी में भी रखा गया है, लेकिन कहीं कहीं पर लैमिएसी में मिलता है, जो हमने आपको इसमें लिख कर के दिया है, शो किया है।
तो इसकी जो पत्ती होती है उसका रस अगर घाव या नासूर पर टपकाते हैं तो उससे घाव और नासूर बहुत जल्दी अच्छे हो जाते हैं, उनसे मवाद बहना बंद हो जाता है और वो ठीक हो जाते हैं। इसकी पत्तियों को अनाज में रखने से अनाज ख़राब नहीं होता है, तो अनाज स्टोर करने में बहुत ही कारगर है। इसको आप जो है कहीं भी प्राप्त कर सकते हैं। ये नदी नालों के किनारे होता है, रेलवे लाइन के आसपास मिल जाता है, तो बड़ा कॉमन प्लांट है। तो अगर आप इसे ढूंढना चाहते हैं तो रेलवे लाइन या नदी नालों के किनारे से इसे आप ले सकते हैं। प्रोपेगेशन बाय कटिंग्स, कटिंग से इसको आप ग्रो कर सकते हैं विंटर और समर सीजन में, और स्प्रिंग सीजन में कभी भी कटिंग लगा सकते हैं तो ग्रो हो जाता है। लेकिन ये बात ध्यान रखें कि जो पित्त प्रकृति के लोग हैं वो इसको ना लें, और दूसरे लोग भी अगर इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आयुर्वेदिक डॉक्टर से एक बार सलाह ज़रूर कर लें। वैसे नुकसान नहीं देता है, लेकिन फिर भी कोई समस्या ना हो तो इसके लिए आप उनसे सलाह करके इसे लें। और बहुत ही अच्छी अचूक औषधि है बहुत सारे रोगों की। Thank you so much for watching complete video, and if you like it please don't forget to subscribe my channel for more such videos. Thank you very much.